अभी हम जाएंगे आगे आगे जादुई कदम। आज का टॉपिक है जादुई कदम। नेक्स्ट टॉपिक कि हर दिन में खुद को 100 बार याद दिलाता हूं कि मेरा अंदरूनी तथा बाहरी जीवन दूसरे लोगों के श्रम पर निर्भर है, और यह भी याद दिलाता है कि मुझे जितना मिला है और अब भी मिल रहा है उसी अनुपात में देने के लिए मुझे मेहनत करनी चाहिए। अल्बर्ट आइंस्टाइन नोबेल पुरस्कार विजेता, इन्होंने यह कहा है। आज का हमारा विषय है जादुई कदम। जादुई कदम मतलब मैजिकल फुटस्टेप हमने आगे डालने का है, ठीक है ना। तो ये जादुई कदम उठने के बाद में हमने जादुई कदम, हमारा जो कदम है वो जादुई कदम कैसे बाहर निकालना, बेड के बाहर कैसे आना, कैसे चलना, जिसके वजह से हमारा दिन फिर अच्छा जाएगा, उसके बारे में आज का दिन है। आइंस्टाइन ने हमें बोला है कि आइंस्टाइन ने हमें उनके द्वारा खोजे गए वैज्ञानिक आविष्कारों जितना ही बड़ा उपहार दिया है, जितने वैज्ञानिक आविष्कार किए ना उतना ही बड़ा उन्होंने उपहार दिया हुआ है। उन्होंने हमें अपनी सफलता का एक जादुई रहस्य बताया है ना, मैजिकल सीक्रेट, यानी कृतज्ञता। हर दिन आज आइंस्टाइन की ही तरह आप भी 100 बार धन्यवाद कहेंगे और आप 100 जादुई कदम उठाकर ऐसा करने जा रहे हैं। आपने क्या करना है कि 100 जादुई कदम आज उठाने का है और रोज उठाने का है। हालांकि आपको यह अविश्वसनीय लग सकता है कि कदम उठाने से आपके जीवन में फर्क पड़ सकता है, लेकिन आप पाएंगे कि यह उन सबसे शक्तिशाली चीजों में से एक है जो आप कर सकते हैं। तो जादुई कदम कैसे उठाना, क्या उठाना, उसके बारे में आगे बोलते हैं। ईश्वर ने आपको आज 86,400 सेकंड्स, आपको मालूम है ना कि रोज हमें इतने सेकंड मिलते हैं, 24 घंटे में 86,400 सेकंड्स का गिफ्ट हमको मिलता है। क्या आपने धन्यवाद कहने में एक सेकंड का भी इस्तेमाल किया? विलियम वाट कहते हैं एक सेकंड भी, है ना, इतने सेकंड हमारे पास में रोज गिफ्ट के रूप में गॉड देता है। एक दिन में 24 घंटे में इतने सेकंड हमें मिलते हैं। आपको क्या करना है? जादुई कदम उठाने के लिए आप एक कदम बढ़ाते हैं और जब आपका पैर जमीन को छूता है तो आपका मन जादुई शब्द धन्यवाद कहता है। आपने क्या करना है, जब बेड से उठते हैं, नीचे जाते हैं, मतलब पैर नीचे रखते हैं, तो आपने पहला कदम जब रखते हैं तो बोलना है thank you very much, धन्यवाद, मैं बहुत आभारी हूं। और जब दूसरा पैर जमीन को छूता है तो आप दोबारा धन्यवाद कहते हैं, फिर दोबारा हम धन्यवाद कहते हैं, thank you very much. एक पैर धन्यवाद, दूसरा पैर धन्यवाद, और आप हर कदम के साथ जादुई शब्द कहते रहते हैं।
तो आपको ऐसे 100 कदम चलने का है और 100 कदम, पहले 100 कदम जो आपके रहेंगे वो आप धन्यवाद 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 बोलते हैं तो देखिए क्या मैजिक आपके जीवन में हो जाएगा। ठीक है, तो तुरंत ही 100 कदम और तुरंत ही 100 शब्द बोल दिए धन्यवाद के तो बहुत ही अच्छा है, और नहीं तो फिर बाद में भी कर सकते हैं। आगे ऑथर क्या बोलते हैं, सबसे अच्छी बात यह है कि आप कहीं भी और किसी भी समय कितने भी जादुई कदम उठा सकते हैं। चाहे यह आपके घर में एक कमरे से दूसरे कमरे तक जाना हो, लंच या कॉफी के लिए पैदल चलना हो, दोपहर को भी कर सकते हैं, कचरा बाहर फेंकने जाना हो, बिजनेस मीटिंग के लिए जाना हो, चलकर जाना है, टैक्सी पकड़ना है, ट्रेन पकड़ना है, बस पकड़ना है, कहीं भी जाना हो तो आप ये कहीं भी, आपका टारगेट क्या है? आपका टारगेट है कि 100 कदम, कोई भी 100 कदम आपके है उसमें कदम डालते हैं तो आपको धन्यवाद बोलना है। आप जादुई, प्रभावी जादुई कदम उठाने के लिए यह अभ्यास 90 सेकंड तक करें। एक आम आदमी 90 सेकंड में आराम से 100 कदम चल लेता है। वैसे असल में यह अभ्यास केवल 100 कदम उठाने के बारे में नहीं है, बल्कि कम से कम 100 कदम उठाने के बारे में है, क्योंकि आपके एहसास को बदलने के लिए, आपके एहसास को बदलने के लिए इतना काफी है। ठीक है ना। एक बार नेक्स्ट, नेक्स्ट, हाँ, सबसे प्रभावी जादुई कदम उठाने के लिए सबसे प्रभावी हमको जादुई कदम उठाना है। जैसा पहले बताया कि 90 सेकंड हमको काफी है। ठीक है ना। एक बार जब हम यह स्पष्ट कर लेते हैं कि दूरी कितनी होनी चाहिए तो दिन में किसी भी समय कृतज्ञता के 100 कदम उठा सकते हैं। आपको मालूम है कितने कदम उठाने का है। अभ्यास करते वक्त कदम न गिने। जब आप कदम चल रहे हैं तो आपको 100 कदम गिनने का नहीं कि 1 2 3 4, क्योंकि ऐसे में आपका ध्यान हर कदम के साथ जादुई शब्द धन्यवाद कहने पर केंद्रित नहीं रह पाएगा और आप कदम गिनने में ही लग जाएंगे। आपका ध्यान कहाँ होना चाहिए? आपका ध्यान होना चाहिए धन्यवाद यह जादुई शब्द के ऊपर। जब आप आज का जादुई शब्द, जादुई अभ्यास पूरा कर लेंगे तो आप जादुई शब्द धन्यवाद 100 बार कह चुके होंगे। जीवन में कितने दिन आपने 100 बार धन्यवाद कहा है?
और आइंस्टाइन ने यह काम हर दिन किया था। जब आप हर बार ऐसा करते हैं तो डेफिनेटली आपको आपके पैर के लिए धन्यवाद, आप जो कदम चल रहे हैं उसके लिए धन्यवाद। क्योंकि हमारे जीवन में है क्या, हमारे जीवन में हम चलेंगे नहीं, चल सकेंगे नहीं तो करेंगे क्या दिन भर बैठ के? आदमी को समझो बैठा है एक कमरे में और उसको अंदर कुछ चलने का नहीं है, बाहर जाने का नहीं है, किसी से मिलने का नहीं है, तेरे पैर नहीं है, पैर काट दिए गए हैं, आदमी करेगा क्या? तो हमको भगवान ने, ऊपर वाले ने 100 कदम मतलब कदम दिए, दो पैर दिए हुए, और जो भी है अपने पास में उसका हम धन्यवाद अदा करते हैं। और कम से कम 100 बार, और यह सुबह करते हैं, चलने के पहले, शुरू करने के पहले, कोई भी काम करने के पहले, जब शुरुआत ही हम, बाकी कोई चलना है हमको भाई, कहीं बाहर जाना है, इधर उधर जाना है, उसके पहले हम यदि कर लेते हैं तो बहुत अच्छा है। और ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि 100 मतलब 101 नहीं करना, 99 करना, ऐसा भी नहीं है। अप्रोक्सीमेटली आपको मालूम हो जाएगा कि कितने पैर चलने के बाद में आपका 100 बार होता है। हृदय, हार्ट, दिल, वो तो कभी सोता ही नहीं, उसको हमने कभी कृतज्ञ बोला नहीं। तो हृदय को हमने कृतज्ञ बोलना चाहिए। कृतज्ञता हृदय की स्मृति है। जहां बैप्टिस्ट मैस्यू, इन्होंने कहा है फ्रांसीसी क्रांतिकारी। तो हृदय का जादुई अभ्यास इस तरह किया गया है, यह कृतज्ञता की गहराई को बहुत अधिक बढ़ा दे, क्योंकि आप जादुई शब्द धन्यवाद कहते और महसूस करते वक्त अपना दिमाग हृदय पर केंद्रित करते हैं। नेक्स्ट, वैज्ञानिक शोध से स्पष्ट हो चुका है कि कृतज्ञता महसूस करते वक्त हृदय पर ध्यान केंद्रित करने से हृदय की लय तत्काल अधिक संतुलित और सामंजस्यपूर्ण बन जाती है, जिससे आपके प्रतिरक्षण तंत्र और स्वास्थ्य में व्यापक सुधार होता है। आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और आपका हेल्थ जो है वो बहुत अच्छा हो जाता है। इसलिए हमने हृदय की ओर ख्याल करना है, हृदय की लय की ओर ख्याल करना है, उसको संतुलित रखना है और उसके लिए हमने हमारे हृदय को धन्यवाद देना चाहिए। नेक्स्ट, इससे इस अभ्यास की शक्ति का अंदाजा लगा सकते हैं। आप इसे पहली बार आजमाते हैं, इसमें थोड़े अभ्यास की जरूरत महसूस होती है, लेकिन इस प्रयास के फायदों को देखते हुए यह करने लायक। कुछ समय तक इसका अभ्यास करने के बाद आप इसे सही तरीके से करने लगेंगे और हर बार आपकी कृतज्ञता की भावना कई गुना बढ़ जाएगी।
ठीक है ना। नेक्स्ट, इस अभ्यास के लिए सबसे पहले अपने मन को हृदय के आसपास के क्षेत्र पर केंद्रित करें। अपने मन को केंद्रित करना है हृदय के। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप ध्यान अपने शरीर के अंदर केंद्रित कर रहे हैं या बाहर। आंखें बंद कर ले, क्योंकि इससे यह अधिक आसान बन जाएगा। तो आंखें बंद करना है और आंखें बंद करके अपना मन हृदय के ओर केंद्रित करना है। मन को हृदय पर केंद्रित रखते समय मानसिक रूप से जादुई शब्द धन्यवाद कहें। जब आप कुछ समय तक इसका अभ्यास कर लेते हैं तो आपको आंखें बंद करने की जरूरत ही नहीं होगी। लेकिन सामान्यतः आंखें बंद करते वक्त आप अधिक कृतज्ञता महसूस करेंगे। हृदय के जादू को सचमुच तीव्रता से महसूस करने के लिए आप कई चीजें कर सकते हैं। आप अपना हाथ दिल के पास रख सकते हैं ताकि जादुई शब्द धन्यवाद कहते वक्त आपका दिमाग वहीं केंद्रित रहे। या आप जादुई शब्द धन्यवाद कहते समय यह कल्पना कर सकते हैं कि वे शब्द आपके दिमाग से नहीं, दिल से आ रहे हैं। तो आपको दिल से और दिमाग से भी धन्यवाद कहना है, ठीक है ना। फिर क्या करना है, आज के जादुई अभ्यास में 10 शीर्ष इच्छाओं की सूची ले। आपकी 10 इच्छा जो है ना, उसकी लिस्ट लेने की है जो आपने पहले दिन कर लिया था, और प्रत्येक पर हृदय के जादू का अभ्यास। हर इच्छा को मन ही मन या जोर से पढ़े, और जब आप प्रत्येक के अंत तक पहुंच जाए तो आंखें बंद कर ले, दिमाग को अपने हृदय के आसपास के क्षेत्र पर केंद्रित करे, मन को हृदय पर केंद्रित करे और धीमे धीमे जादुई शब्द धन्यवाद कहे। एक बार फिर यदि इससे मदद मिलती है तो आप ऊपर दिए गए सुझावों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, इच्छा लेनी है, 10 इच्छा है, उसमें से एक एक इच्छा पढ़ना है और हाथ हृदय के ऊपर रखना है और बोलना है धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद, thank you very much. वो इच्छा पूरी करने के लिए अपना हृदय भी आपको साथ देगा और जादुई तरीके से वो इच्छा है अपनी पूरी हो जाएगी। अपनी हर इच्छा पर यह अभ्यास पूरा करने के बाद न केवल आपकी कृतज्ञता की गहराई बढ़ जाएगी, बल्कि अपनी शीर्ष इच्छाओं के प्रति आपकी कृतज्ञता भी उल्लेखनीय रूप से बढ़ जाएगी। यदि आप अपनी इच्छाएं साकार करने की गति बढ़ाना चाहते हैं तो इच्छाओं पर नियमित रूप से हृदय के जादू का अभ्यास जारी रखें। जो भी इच्छा है उसके ऊपर अपना अभ्यास अपने जारी रखना है।
अपनी हर इच्छा पर यह अभ्यास पूरा करने के बाद न केवल आपकी कृतज्ञता की गहराई बढ़ जाएगी, बल्कि अपनी शीर्ष इच्छाओं के प्रति आपकी कृतज्ञता भी उल्लेखनीय रूप से बढ़ जाएगी। यदि आप अपनी इच्छाएं साकार करने के गति को बढ़ाना चाहते हैं तो इच्छाओं पर नियमित रूप से हृदय के जादू का अभ्यास जारी रखें। तो आपको क्या करना है कि इच्छाएं की लिस्ट बनाने की है जो आपने पहले बनाई हुई है, एक एक इच्छा पढ़ने की है, हृदय के ऊपर हाथ रखने का है, वहां लक्ष्य केंद्रित करना है और वहां बोलना है कि thank you, thank you, thank you, thank you very much. ऐसा एक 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 इच्छा है और हृदय को धन्यवाद देना है। आपकी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी और यह मैजिक आपके जीवन में काम करेगा। हाँ, बेहतरीन परिणाम। और आगे का चैप्टर है बेहतरीन परिणाम। आप भोजन से पहले ईश्वर के प्रति कृतज्ञ होते हैं, है ना। मराठी में बोलते हैं ना, बदनी कवळ घेता नाम घ्या श्रीहरीचे, सहज हवन होते नाम घेता फुकाचे, जीवन करी जीवित्वा अन्न हे पूर्ण ब्रह्म, सहज हवन होते जाणीजे यज्ञ कर्म। भोजन मतलब यज्ञ कर्म है। तो लेकिन मैं संगीत समारोह और ओपेरा से पहले भी ऐसा करता हूं। चेस्टरटन है, लेखक है, उन्होंने बोला है कि मैं कोई भी काम करता हूं, कोई भी मेरा आर्ट प्रेजेंट करता हूं, कोई समारोह है उसमें मैं प्रेजेंटेशन दे रहा हूं, नाटक है, मुकाभिनय है, उसके पहले मैं कृतज्ञ होता हूं। कोई पुस्तक खोलने से पहले भी, मतलब पढ़ाई आपको चालू करना है, पढ़ाई के पहले भी आपने कृतज्ञ होना है। काय के बारे में? पढ़ाई के बारे में। स्मृति आपने बोला कि मुझे याद नहीं रहता है, आपने भी ये चालू करना है। क्या करना है? पढ़ाई का किताब खोलने के पहले ही उसके प्रति कृतज्ञ होना है। स्केचिंग करना है, पेंटिंग करना है, तैराकी करना है, टहलना है, खेलना है, नाचना है, इसके पहले भी ईश्वर के प्रति मैं कृतज्ञ होता हूं। और स्याही में कलम को इबाने से पहले भी, मतलब लिखना चालू करना है उसके पहले भी, जो भी आपको करना है, जो भी आपको करना है उसके पहले ही उसके प्रति हमने कृतज्ञ होना है। ठीक है ना। नेक्स्ट, हम चाहे जो भी करें, अपने हर काम के लिए हम अच्छा परिणाम ही चाहते हैं। मन चाहे परिणाम सुनिश्चित करने के लिए लेखक गिलबर्ट कीथ चेस्टरटन ने कोई भी काम करने से पहले धन्यवाद देकर कृतज्ञता के जादू का इस्तेमाल किया। आपको समझ में आया होगा मैं क्या बोल रहा हूं कि भाई जो भी काम की आप शुरुआत करते हैं, तो आप पढ़ाई करते हैं, धन्यवाद बोलना है पढ़ाई को, किताबों को धन्यवाद बोलना है, अपने नोटबुक को धन्यवाद बोलना है क्योंकि वो सब है, अपने टीचरों को धन्यवाद बोलना है, अपने स्कूल को धन्यवाद बोलना है। और अभी मैं पढ़ाई अच्छा करने वाला हूँ, जो भी मैं पढ़ाई करने वाला हूँ मुझे पूरा ध्यान में रहने वाला है, मैं पूरा ग्रास्प करूंगा, मेरा अटेंशन कंसंट्रेशन पढ़ाई के ऊपर होगा, जो भी मैं पढ़ूंगा मुझे पूरा याद रहेगा।
पूरा का पूरा जो भी हम करने वाले हैं, मुझे एग्जाम में अच्छे मार्क मिलेंगे, मुझे अच्छा ज्ञान होगा, इसका इस्तेमाल मैं मेरे जीवन में करने वाला हूं, मैं उसके लिए बहुत thank you हूँ। पढ़ाई अभी चालू भी नहीं किया, उसके पहले ही आपको करना है। आकर्षण का नियम, इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है कि अपनी ओर बेहतरीन परिणामों को आकर्षित करने के लिए आपको अपने विचारों और भावनाओं को इस्तेमाल करना होगा। और इसका एक आसान तरीका है बेहतरीन परिणामों के लिए कृतज्ञ होना, कि मुझे इसके अच्छे परिणाम आएंगे, मुझे अच्छे रिजल्ट आएंगे, पढ़ाई मैं कर रहा हूं इसका रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा आएगा, एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप समझो कहीं भी जाते हो, कोई भी काम करते हो, तो वो मेरे लिए बहुत अच्छा होने वाला है, तो बेहतरीन परिणाम अच्छे मतलब मिलने वाले हैं, उसके लिए वो काम करने के पहले ही शुरुआत में ही धन्यवाद देने। आपको वही मिलेगा जो आप सोच रहे हैं और महसूस कर रहे हैं, वही मिलेगा जो आप सोचते हैं और जो महसूस करते हैं। कृतज्ञता आपको अनचाही चीजों मतलब बुरे परिणामों को आकर्षित करने से रोकती है और यह सुनिश्चित करती है कि आपको मनचाही चीज मिल जाए, और मनचाही चीज आपको बेहतरीन परिणाम। आपने क्या करना है कि बेहतरीन परिणाम कौन से है उसके बारे में सोचना है, रिजल्ट हमको कौन से आने वाले हैं, और उसके लिए पहले से ही thank you बोलने का है, ठीक है ना। तो आपने क्या करना है, आज शुरुआत में ही तीन अलग अलग स्थितियां चुनी, तीन स्थितियां चुनने की जिनमें आप बेहतरीन परिणाम चाहते हो, जो भी आप अच्छे रिजल्ट चाहते हो, कुछ भी अच्छा हो। तो मैं अच्छा रिजल्ट चाहता हूं कि जैसा मुझे आज मेरी कार सर्विसिंग को देना है, सर्विसिंग को भेजना है, मैं रिजल्ट क्या चाहता हूं कि मेरी कार अच्छी सर्विसिंग करके आना चाहिए। तो कार सर्विसिंग को भेजने के पहले ही मैं उसके प्रति धन्यवाद देता हूं। वो कार मैकेनिक, वो कार सर्विसिंग सेंटर, मेरी कार, सभी के लिए मैं बहुत कृतज्ञ हूं और मेरी कार जो है वो अच्छी सर्विसिंग करके मेरे पास में वापस आई है, इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूं। काम शुरू करने के पहले आप वे तीन चीजें चुन सकते हैं दो जीवन में इस वक्त आपके लिए महत्वपूर्ण है। जैसे नौकरी का इंटरव्यू होगा, लोन का आवेदन होगा, परीक्षा होंगी आपकी, या डॉक्टर का अपॉइंटमेंट होगा, जो भी है इसको आपको मिलने जाना होगा। आप वे तीन चीजें चुनकर भी शुरू कर सकते हैं जो आमतौर पर आपके लिए नीरस गतिविधियां होती है, मतलब आपको इंटरेस्ट नहीं है वो करने में, मगर करना पड़ता है। ऐसी तीन चीजें आप चुन सकते हैं, क्योंकि जब उन गतिविधियों को जादू होगा ना उसमें, तो आपको सचमुच विश्वास हो जाएगा कि आपने बेहतरीन परिणाम को आकर्षित कर। आप उसके प्रति धन्यवाद पहले से ही बोलते हैं तो डेफिनेटली आपको उसके परिणाम बहुत अच्छे मिलेंगे। तो ठहरो, तो मैं भी आपको शेयर करने के लिए फिर से मौका देता हूं कि आप कौन सी चीजें, एक चीज या दो चीज या तीन चीजें आपके मन में भी आप पकड़ो, कोई भी तीन चीजें अभी आप पकड़ लो कि आपको ऐसी कौन सी तीन चीजें या तीन काम आपको आज करने के है। इंटरव्यू देने का है, पढ़ाई करने की है, दोस्त को मिलने का है, नोटबुक खरीदने का है, जो भी आपको करना है। समझे आपको स्कूल में भी जाना है। अभी आपको स्कूल में जाना है तो आपने क्या करना है कि मैं स्कूल में जाके आया हूं और पढ़ाई किया हूं स्कूल में। परिणाम आपको क्या चाहिए? स्कूल में जाना, पढ़ाई करना, वापस आना, तो उसके लिए धन्यवाद देने। तो इस तरह आपने पहले से बेहतरीन परिणाम, बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिलना चाहिए, इसलिए धन्यवाद देने का है। आपका अभ्यास है कि अपनी नियामतें गिने, मतलब अपनी ब्लेसिंग्स काउंट करो। Count your blessings. 10 नियामतों की सूची बनाएं। रोज आपको 10 नए नए नियामतों की सूची बनाने की है जिसके लिए आप कृतज्ञ होए। अपनी सूची दोबारा पढ़े और हर नियामत के अंत में कहे धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। उस नियामत के लिए ज्यादा से ज्यादा कृतज्ञता महसूस करें। दिन में किसी भी समय कृतज्ञता से 100 जादुई लगभग 90 सेकंड तक कदम उठाएं। 90 स्टेप्स आपको उठाने, सॉरी 90 सेकंड्स में 100 स्टेप्स आपको उठाने के। हर कदम के साथ जादुई शब्द धन्यवाद कहे और कृतज्ञता महसूस करें। आज रात सोने से ठीक पहले अपना जादुई पत्थर एक हाथ में थामे और दिन भर में हुई सबसे अच्छी चीज के लिए जादुई शब्द धन्यवाद कहे। अपने मन और ध्यान को हृदय के आसपास के क्षेत्र पर केंद्रित करें। आंखें बंद कर ले और दिमाग को हृदय पर केंद्रित रखते हुए मानसिक रूप से जादुई शब्द धन्यवाद कहे। अपनी 10 शीर्ष इच्छाओं की सूची में सूची ले और हर इच्छा को पढ़कर हृदय के जादू का अभ्यास करें। फिर आंखें बंद करते हुए मन को हृदय के आसपास के क्षेत्र पर केंद्रित करें और एक एक फिर एक एक शब्द धीरे धीरे धन्यवाद कहें। दिन की शुरुआत में अपने लिए महत्वपूर्ण 3 चीजें या स्थितियां चुने जिनमें आप बेहतरीन परिणाम चाहते हो। अपनी 3 चीजों की सूची बनाएं और हर एक को इस तरह लिखे मानो वो पहले ही हो चुकी है, पहले से हो चुका है। बोलो कि मैं अच्छी पढ़ाई के लिए, बेहतरीन परिणाम के लिए धन्यवाद। ऐसा आपको पहले ही बोलने का है, पहले से शुरू में ही बोलने का है।
दिन भर में होने वाली 3 अप्रत्याशित घटनाओं को ले जहां आप किसी बेहतरीन परिणाम के लिए कृतज्ञ हो सकते हैं। हर बार अपनी आंखें बंद कर ले और मन ही मन कहे तथा महसूस करे कि इसके बेहतरीन परिणाम के लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। और आज रात सोने से ठीक पहले अपना जादुई पत्थर एक हाथ में थामे और दिन भर में हुई सबसे अच्छी चीज लेके जादुई शब्द आपको धन्यवाद कहे, है ना।